Barwani Corona महामारी के बीच विभिन्न तरह की समस्याओं में ग्रस्त लोग अपनों का नहीं कर पा रहे हैं अंतिम संस्कार और अस्थियाँ विसर्जित। बड़वानी के समाजसेवी Ajit jain ने अप्रैल माह में छप्पन लोगों की अस्थि विसर्जन के साथ ही सौ लोगों का किया अंतिम संस्कार। इस वक्त हमारे देश में Corona महामारी का दूसरा दौर चल रहा है। हालात इतने खराब है कि अपने लोगों के अंतिम संस्कार से लेकर अस्थियाँ विसर्जन तक में लोग विभिन्न समस्याओं के चलते शामिल नहीं हो पा रहे। बड़वानी के समाजसेवी Ajit jain कहते हैं कि सिर्फ अप्रैल माह में ही लगभग प्रशासन के सहयोग से 100 लोगों का अंतिम संस्कार में भाग लिया और छप्पन लोगों की अस्थियाँ विसर्जित की। यह सभी लोग वो थे जो उनका कोई था नहीं, या फिर परिवार में पत्नी और छोटे बच्चे हैं, या फिर रिश्तेदार हैं तो बहुत दूर थे। उन लोगों के अंतिम संस्कार और अस्थि विसर्जन किया है। ऐसी मान्यता है कि किसी भी मृत व्यक्ति का अंतिम संस्कार और क्रियाकर्म धार्मिक रीति रिवाज से होना चाहिए ताकि मृत आत्मा को शांति मिल सके। ऐसे में Ajit jain जैसे लोग हैं जो अपनी खुद की परवाह किए बगैर लोगों के अस्थि विसर्जन और अंतिम संस्कार कर रहे हैं। लेकिन यह भी आश्चर्यजनक है, ऐसी स्थिति में मृतक के समाज के रिश्तेदारों के मोहल्लों के पड़ोस के लोगों का आगे ना आना चिंता वाली बात भी है। साथ ही Ajit jain ने जो मौत का आंकड़ा बताया है वह दिखाता है कि पिछले माह मृतकों की संख्या जो सरकार बता रही है उससे ज़्यादा थी।
जी, अभी Corona काल में अंतिम संस्कार लगातार हो रहे थे। कुछ परिजन ऐसे थे जिन्होंने अपनों को खो दिया था, परिवार में कोई नहीं था या रिश्तेदार दूर रहते थे या दूर के रहने वाले थे, तो वो अंतिम संस्कार करने के बाद हमें ही बोल देते थे कि आपने ही अस्थियाँ विसर्जित कर देना। तो ये आज नहीं मतलब लगातार एक सवा महीने से अंतिम संस्कार के साथ अस्थियाँ विसर्जित का कार्य जारी था।
अभी तक कितनी अस्थियाँ विसर्जित कर चुके हो आप?
अभी तक लगभग छप्पन अस्थियाँ विसर्जित कर चुका हूँ।
हम शवदाह की बात करें, लगातार शवदाह के लिए भी कोई परिजन नहीं आ पा रहे तो आप ही शवदाह कर रहे हो।
जी, ऐसे आ, मतलब जिला जिला मुख्यालय पर अस्पताल से जो निधन हुए थे उसमें कुछ ऐसे थे जिनके परिजन नहीं थे या लेडीज़ थी या बच्चे छोटे थे, तो राजस्व विभाग के एसके जी और अस्पताल प्रशासक के मुकेश जी डोंगरे सूचना देते थे तो उनका पूरा सहयोग करते थे। और निजी अस्पताल और घर से भी जिनका निधन हुआ था तो आके अंतिम संस्कार कराए हैं और अभी तक सौ से ऊपर अंतिम संस्कार करा दिए हैं अप्रैल महीने में।